इस चैनल पर उपस्थित सभी विद्वान सब्सक्राइबर बंधुओं, श्रोता बंधुओं और भक्तगणों, आप सभी का इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत और अभिनंदन है। भक्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मैं आपको प्रतिदिन एक रहस्यात्मक वीडियो लेकर के आता हूँ और आज भी मैं एक रहस्यमयी वीडियो लेकर के उपस्थित हुआ हूँ। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगा, क्या जीव को किसी हत्या का बदला देना पड़ता है? क्या जीव को कर्मों का फल मिलता है? क्या किसी की हत्या करने पर उसका बदला देना पड़ता है? इन दो तीन तथ्यों को मैं आपको समझाऊँगा भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के एक संवाद द्वारा। तो दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए अंत तक बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में ही बेल आइकन होती है उसे भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आओ भक्तों, अब चलते हैं अपने मेन वीडियो पर। एक समय भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन वन में घूमने के लिए गए। दोनों एक साथ जा रहे थे तो अर्जुन के मन में एक जिज्ञासा जागृत हुई और भगवान श्री कृष्ण से पूछने लगे कि हे प्रभु, मुझे आप एक बात का भेद बताइए और क्या पूछते हैं वो मैं बता रहा हूँ। अर्थात अर्जुन पूछते हैं भगवान श्री कृष्ण से। मैंने ये एक महान संत से कथा सुनी तो मैं उन्हीं की भाषा के, उन्हीं के शब्दों में इसको बयान कर रहा हूँ कि हे प्रभु, मुझे आप ये बताइए कि क्या जीव को किसी की हत्या करने का बदला देना पड़ता है? अर्जुन कहते हैं कि हे कृष्ण, ये बात सही है। तो अर्जुन कहते हैं, प्रभु, ये कैसे प्रमाणित हो? मुझे कैसे पता चले कि आप कह रहे हैं कि जीव की हत्या का बदला देना पड़ता है? तो इस पर भगवान श्री कृष्ण क्या करते हैं? और उस जंगल के बीच रची ईश्वर ने माया, उस जंगल के बीच रची ईश्वर ने माया। सुंदर सो एक ताल कृष्ण ने अजब बनाया, सुंदर सो एक ताल कृष्ण ने अजब बनाया। और एक शिकारी बाई ताल पे उनको पाया, एक शिकारी उसी ताल पे उनको पाया। अर्थात भगवान श्री कृष्ण ने अपनी माया रच दीनी है और एक सुंदर सा तालाब बना दिया और उस तालाब पर एक मछुआरा मछली पकड़ने के लिए आ जाता है। भक्तों, उस मछुआरे ने मछलियों का पकड़ पकड़ करके छोटी बड़ी और एक बहुत विशाल ढेर लगा रखा था।
मछलियाँ तड़फड़ा रही थी। मछलियाँ पानी के बिना बहुत बुरे तरीके से तड़फड़ाती हैं। और जब वो मछली तड़पती हुई अर्जुन ने देखी तो अर्जुन पूछने लगे, हे प्रभु, मेरी जिज्ञासा शांत कीजिए, क्या इस मछुआरे को इन सभी जीवों का बदला देना पड़ेगा? प्रभु, एक जीव की हत्या का बदला तो दिया जा सकता है, परंतु ये असंख्य प्राणी जो इस तरीके से तड़फड़ा रहे हैं, ये मछुआरा कितने जन्मों तक इनका बदला देगा प्रभु? इनको तो हज़ारों कल्प बीत जाएँगे, क्योंकि इन मछलियों की संख्या कितनी है और इस मछुआरे के समान इस संसार में कितने जीव हैं। तो भगवान श्री कृष्ण कहने लगे, हे अर्जुन, मेरी बात ध्यान से सुनो, ये संसार है और इसमें तो कुछ भी होता रहता है। क्यों इस मछुआरे पर इतनी ध्यान इतना ध्यान देते हैं? और दोनों आगे जंगल में निकल जाते हैं। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन का भ्रम तोड़ना चाहते थे और जंगल में आगे चले गए। कुछ समय बाद भगवान श्री कृष्ण की माया थी, अर्जुन उसको पहचान नहीं पाए। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को समझाना चाहते थे कि वास्तविकता क्या है। तो भगवान श्री कृष्ण क्या करते हैं कि उधर से जब अर्जुन और कृष्ण वापस लौट रहे होते हैं तो एक विशाल शरीर वाला कुत्ता होता है। बहुत बड़ा शरीर था कुत्ते का, और वो कुत्ता मरणासन्न स्थिति में पड़ा हुआ मिलता है। कुत्ता मरणासन्न स्थिति में है और उसके पूरे शरीर में बाल बाल में कीड़े पड़े हुए हैं। उसके कीड़ों की संख्या की कोई गिनती नहीं कर सकता। भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन जब आ रहे थे तो वो कुत्ता मार्ग में ही पड़ा हुआ मिलता है। अर्जुन कहते हैं, प्रभु, ये कुत्ता और इतने दुख पा रहा है, इतना तड़फड़ा रहा है, क्या कारण है प्रभु? इसने क्या गलत कर्म किया है कि ये इसके प्राण भी नहीं निकल रहे हैं, ये मृत्यु की भीख मांग रहा है? अर्जुन कहने लगे, प्रभु, मेरा ये संदेह दूर कीजिए और क्यों इसको इसको इतने असंख्य प्राणी इसका मांस खा रहे हैं और ये उनके दुख का प्रतिकार भी नहीं कर सकता, उन्हें निकाल भी नहीं सकता, क्या कारण है प्रभु? भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे अर्जुन, मेरी बात ध्यान से सुनो। ये वही मछुआरा है जो हम इधर से गए थे, उस समय हमने देखा था, और इसने उस तालाब पर कितनी बड़ी मछलियों का ढेर लगा रखा था, मछलियों की संख्या असंख्य थी।
अर्जुन कहते हैं तो फिर प्रभु क्या हुआ कि ये वही मछुआरा है और ये मरने के बाद एक कुत्ता बन गया, अधम योनि में चला गया। और भक्तों, ये भी आप जानते हैं कि प्राणी जैसा कर्म करता है उसको उसी योनि में जाना पड़ता है। आदमी मन में प्रसन्न भले ही हो जाए, लेकिन कर्म का फल हमेशा भुगतना ही पड़ेगा। तो अर्जुन कहते हैं, प्रभु तो ये इतना दुख इसलिए पा रहा है कि हाँ कृष्ण, हाँ अर्जुन, ये इसीलिए इतना दुख पा रहा है कि इसने असंख्य प्राणियों को कितना दुख दिया था। और तुम मुझसे कह रहे थे अर्जुन कि प्रभु ये इनका बदला कैसे चुकाएगा? तो देख लीजिए, वो असंख्य प्राणी एक ही जन्म में इससे बदला चुक रहे हैं। वो मछुआरा एक कुत्ता बना है और वो मछलियां हैं, वो एक कीड़े बने हैं। तो भक्तों, आपको पता होगा अधिकांश कुत्तों की मौत होती है तो उनके मरते समय कीड़े पड़ते हैं। अधिकांश जीवों के भी पड़ जाते हैं, बड़े बड़े हाथियों के, जंगली जानवरों के। इसका कारण आपने कभी नहीं सोचा होगा कि इसका क्या रहस्य है। ये जीव को जीव की हत्या का, उसके साथ किए गए विश्वासघात का बदला देना होता है, किसी के शोषण का। और जो प्राणी ऐसा करते हैं, अर्जुन से कहते हैं कृष्ण, हे अर्जुन, जो प्राणी किसी निर्दोष और असहाय जीव की हत्या करता है, जो उसका प्रतिकार भी ना करे, उस प्राणी को इन्हीं अधम योनियों में आकर के जन्म लेना पड़ता है। तो इस प्रकार के वचन सुनकर के अर्जुन का भ्रम टूट जाता है और अर्जुन कहते हैं, प्रभु आपकी लीला धन्य है, मैं समझ गया कि आपने मुझे इस मायावी जाल से क्या समझाया। आपके माया को कोई भी नहीं समझ सकता। शेष महेश सुरेश दिनेश गणेश ही जाए निरंतर धामे, नारद से सुख व्यास रटे पछहारे तो वह पार न पामे। अर्थात तुम्हें शेष हजार मुखों से, महेश भगवान शंकर, शारदा गणेश नारद सुख व्यास आदि तुम्हारा ध्यान धरते हैं, परंतु वो तुम्हारा पार नहीं पा सकते। असंख्य वेद शास्त्र भी तुम्हें नेति नेति कह करके वर्णित करते हैं, तुम्हारे गुणों का गान करते हैं, परंतु प्रभु तुम्हारी माया का कोई पता नहीं है। और आज मेरी समझ में आया कि किस तरीके से एक जीव को दूसरी जीव की हत्या का बदला भी देना पड़ता है। तो भक्तों, ये कथा मैंने आपको इसलिए सुनाई है कि ये जो हम प्रतिदिन गंदे कर्म करते हैं, किसी को परेशान करते हैं, किसी का शोषण करते हैं, इन सभी का बदला देना पड़ेगा, वो निश्चित है, निर्धारित है। स्वयं भगवान कृष्ण भी नहीं टाल सकते थे उस बदले को। आपको पता होगा कि भगवान श्री राम ने जब विदक के तरीके से छुप करके बाली पर वार किया था तो बानर राज बाली ने भी यही कहा था कि प्रभु आपको मेरा बदला देना होगा। और भगवान श्री कृष्ण उसको बदला देते हैं। बाली बालिया भील बनते हैं और भगवान श्री कृष्ण पर वो प्रहार करते हैं बाण का और भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु हो जाती है। तो जब स्वयं पार ब्रह्म परमेश्वर को बदला देना पड़ा तो हम तुम तो किस गिनती में हैं? एक संसार के ना तुच्छ प्राणी हैं। तो भक्तों, यदि ये हमारी कथा आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। और ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।